नमस्ते, आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं कि आपके पार्टनर की अभी करंट फीलिंग क्या है और वो इस रिलेशन को लेकर आप दोनों का फ्यूचर क्या देखते हैं, उनको क्या लगता है कि आप दोनों का क्या फ्यूचर होगा, ठीक है। उनके ख्याल क्या है आप दोनों के फ्यूचर के बारे में, उनको क्या कुछ लगता है, उनके अंदाज़ क्या है कि क्या कुछ होगा क्या नहीं होगा, तो ये भी हम आज जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं unki current feeling, ठीक है, और आपका भी हाल जानेंगे कि आप क्या सोच रहे हो, आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं और आपके पार्टनर की नज़र में इस रिश्ते का फ्यूचर क्या होगा, वो क्या कुछ सोचते हैं, वो कैसे देखते हैं इस रिश्ते को, ठीक है। तो आज हम ये सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले आपके पर्सन की करंट फीलिंग जान लेते हैं, उस इंसान को क्या कुछ फील होता है आपके लिए, क्या कुछ फील कर रहे हैं वो अभी। तो सबसे पहला ही कार्ड है यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। यहाँ पर आपके पर्सन अभी, ठीक है, अभी आपके बारे में जो सोच रहे हैं वो पर्सन तो विक्ट्री चाहते हैं खुद की, वो अपनी जीत चाहते हैं, ठीक है। अगर आ, ऐसा कुछ है कि इंसान घमंडी है, ठीक है, अब हर किसी के साथ ये रेजोनेट नहीं होगा कि आपका पार्टनर घमंडी है, लेकिन यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनका पार्टनर घमंडी है। ये इंसान हर वक्त खुद की चलाता है, ऐसा इसका स्वभाव है। इसको ऐसा लगता है कि सामने वाले ने बस इसी की सुननी चाहिए, ठीक है। आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा हो सकता है कि आपको कंट्रोल में करने की कोशिश करते हो, अगर कंट्रोल में भी नहीं तो वो इंसान बस इतना चाहता है कि आपने उसकी हर बात माननी चाहिए, ठीक है। वो इंसान जो भी कहेगा बस आप हाँ हाँ करते रहो उस इंसान को, चाहे वो आपको बात अच्छी लगे या ना लगे। तो ऐसा कुछ स्वभाव इस इंसान का हो सकता है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये खुद की विक्ट्री चाहता है हमेशा, अब आपको भी पाना चाहता है, हारना तो नहीं चाहता ये रिश्ते में, ना वो आपको हारना चाहता है ना आपके प्यार को खोना चाहता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी वो जीत ही चाहता है। अभी उनकी करंट फीलिंग है कि वो अपनी जीत चाहते हैं इस प्यार में। और रही बात करियर के इस इंसान के, तो ये इंसान ऐसे है कि हर जगह पर अपना झंडा लहराना चाहते हैं, हर जगह पर बहुत ज़्यादा खुद को, ठीक है, सक्सेस चाहते हैं, रिकॉग्निशन चाहते हैं। और इस इंसान को ऐसा लगता है कि उसको ही हमेशा अच्छा बोला जाए, उसकी तारीफ़ होनी चाहिए, ठीक है। जब वो चार लोगों में जाए तो उसकी तारीफ़ होनी चाहिए, लोग उसको अच्छा कहें। ये उस इंसान की ज़िद है जैसे कि कि लोगों ने उसको अच्छा ही बोलना चाहिए, वो चाहे इंसान कितना भी घमंडी हो, कितना भी इगोस्टिक हो, लेकिन लोगों ने उसको अच्छा ही कहना चाहिए। ऐसी कुछ ज़िद आपके पार्टनर की है और वो आपसे भी यही उम्मीद रखता है कि आपने भी उस इंसान की हमेशा तारीफ़ करनी चाहिए और उस इंसान को बहुत ज़्यादा अटेंशन देना चाहिए। अटेंशन का भूखा आपका पार्टनर हो सकता है। नंबर सिक्स है यहाँ पर, सिक्स नंबर आपके लिए कुछ खास हो सकता है। देखते हैं उनकी और।
यहाँ पर है फाइव ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है। तो देखो, एक बात ये भी हो सकती है कि इस इंसान को फाइनेंशियल प्रॉब्लम है और बहुत ज़्यादा निगेटिव थॉट्स इस इंसान के अंदर आ रहे हैं, और ये इंसान जो निगेटिव सोच रहा है ना, ये इंसान खुद मैनिफेस्ट कर रहा है निगेटिव चीज़ों को, खुद उन चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहा है जो कि इसके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है, लेकिन उन्हीं चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहा है आपका पार्टनर, और आपके बिना बहुत सैड है, बहुत अकेले पड़ गए हैं। राशि है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। ओके, और क्या सोच रहे हैं वो, क्या है उनकी current feeling? Number five, number six आपके लिए कुछ खास हो सकता है। और यहाँ पर है फोर ऑफ पेंटाकल्स, वापस वही एनर्जी आई है कि आपके पार्टनर ने, हो सकता है अब हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके पार्टनर के पास जब पैसा था तो उन्होंने उन पैसों की कदर नहीं की, और सेम आपके बारे में भी ऐसा हो सकता है कि इस इंसान के पास जब आप थे तो इस इंसान ने आपकी कदर नहीं की, आपकी भावनाओं की कदर नहीं की, लेकिन जब आप आज उस इंसान के पास नहीं हो तो इस इंसान को आपकी कदर होने लगी है। इस इंसान को समझ में आ चुका है कि आप उस इंसान के लिए कितने इम्पॉर्टेंट हो, ठीक है। और ये इंसान आपको कुछ ऑफर करना चाहता है, आपको कुछ देना चाहता है, लेकिन वो अपनी फीलिंग्स ज़ाहिर नहीं कर पा रहे हैं। ये आपके पर्सन की करंट फीलिंग हम देख रहे हैं, ठीक है। आपके पर्सन कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, आपके पर्सन ऐसा सोच रहे हैं कि उसको जो पसंद है अब वो वही करेंगे, ठीक है। मे बी पास्ट में इस इंसान को हो सकता है कि कोई कुछ बताने की कोशिश कर रहा था, हो सकता है कोई third party हो सकती है, इस इंसान का परिवार या कोई फ्रेंड जो इस इंसान को क्या सही है क्या गलत है ऐसा कुछ बताने जा रहे थे, या उस इंसान को समझा रहे थे कि तुम अभी अपने करियर की तरफ ध्यान दो, तुम्हें ज़रूरत है। लेकिन अब ये इंसान वही करेगा जो इसको पसंद होगा, जो इसका दिल कहेगा, और वो आपके लिए कोई डिसीजन लेना चाहते हैं। इस इंसान को बहुत ज़्यादा ये रियलाइज़ होने लगा है कि आप उस इंसान के लिए कितने ज़रूरी हो और आपके लिए कोई डिसीजन लेना अब कितना ज़रूरी हो गया है। अब वक्त है आपके लिए कोई डिसीजन लेने का। तो ये आपके पार्टनर की करंट फीलिंग है, ठीक है। अब देखते हैं कि उस इंसान की नज़र में इस रिश्ते का फ्यूचर क्या है, क्या कुछ सोचते हैं वो, कैसे देखते हैं आपके रिलेशन के फ्यूचर को, ठीक है। UNKI NAJAR MEIN ISS RISHTE KA FUTURE KYA HAI? यूनिवर्स प्लीज़ हेल्प मी। उस इंसान की नज़र में इस रिश्ते का फ्यूचर क्या है?
इस इंसान की नज़र में इस रिश्ते का फ्यूचर क्या है? किंग ऑफ कप्स। देखो, उस इंसान को ऐसा लगता है कि अगर आप दोनों साथ में रहोगे तो प्यार ही प्यार बरसेगा यहाँ पर, क्योंकि आप बहुत प्यारे इंसान हो, आप बहुत ही इमोशनल पर्सन हो, आपने सच्चा प्यार किया है उस इंसान को और वो इंसान ये जानता है। और उस इंसान को ऐसा लगता है कि अगर वो आपके साथ रहेगा तो इस रिलेशन में सिर्फ प्यार ही प्यार होगा, ठीक है। वो इंसान आपके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं इस बात के ऊपर कि आप उनसे सच्चा प्यार करते हो। कोई और डाउट हो सकते हैं वो अलग बात है, लेकिन आपके प्यार के ऊपर वो कभी शक नहीं करते हैं। उस इंसान को ये रियलाइज़ हो चुका है कि आप उस इंसान से सच्चा प्यार करते हो। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि वो आपके साथ बहुत खुश रह सकते हैं। इंसान को सबसे ज़्यादा प्यार की ज़रूरत होती है और वो आपके पास है, तो इस इंसान को ऐसा लगता है कि वो अगर आपके साथ relationship में आगे बढ़ते हैं तो इस रिश्ते का फ्यूचर बहुत ही अच्छा होगा, बहुत प्यार उस इंसान को आपसे मिलेगा। उस इंसान को ऐसा लगता है कि ये हिडन है, आप जो उस इंसान के लिए फ़ील कर रहे हो अभी, ये जो आपकी feelings है वो हिडन है, लेकिन उसके इंटेंशन बहुत अच्छे हैं, आपके इमोशंस बहुत ज़्यादा है, उस, ये उस इंसान को पता है। आप प्यार बहुत करते हो लेकिन छुपाते हो अपनी feelings, ये उस इंसान को कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है। और उस इंसान को विश्वास हो गया है कि ये जो रिश्ता आगे बढ़ेगा तो बहुत खूबसूरत रहेगा। ओ my god, two of cups की एनर्जी आ गई है गाइस, बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर आपके फ्यूचर के बारे में, इस रिश्ते के फ्यूचर के बारे में बहुत ही अच्छा सोच रहे हैं। उस इंसान को ऐसा लगता है कि जितने ज़्यादा दिन आप एक साथ रहोगे उतने ही ज़्यादा आप एक दूसरे के प्यार में डूबोगे, एक दूसरे के प्यार में आप गिरते ही चले जाओगे, ठीक है। और आपके पर्सन को एक विश्वास हो गया है कि आप उस इंसान को बहुत खुश रख सकते हो। इस इंसान को एक विश्वास सा हो गया है कि आप दोनों अगर साथ रहोगे तो आप एक दूसरे को बहुत कुछ देने वाले हो, एक्सचेंजिंग गिफ्ट्स, ठीक है। बहुत कुछ दोगे आप, वो चाहे प्यार हो, चाहे रिस्पेक्ट हो, चाहे अटेंशन हो, चाहे वक्त हो, आप सब कुछ एक दूसरे को देगे दोगे और यहाँ पर बैलेंस होगा। और आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं ऐसा भी लगता है कि अगर उस इंसान से आगे चलकर कुछ गलतियाँ हो भी जाती हैं तो आप उस इंसान को माफ़ करोगे, आप उस इंसान को छोड़कर नहीं जाओगे। और क्या सोचते हैं वो? उस इंसान को ऐसा लगता है कि अगर वो आपके साथ इस रिलेशन में आगे बढ़ेंगे तो बहुत ही खूबसूरत ये रिश्ता होने वाला है। आप बहुत खुश रहोगे दोनों एक दूसरे के साथ, बहुत एंजॉय करोगे और रिश्ता बहुत खूबसूरत होगा। ऐसे आपके पार्टनर फ्यूचर के बारे में सोचते हैं आप दोनों के।
Three of swords, oh my god. आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि जो भी सिचुएशन है अभी, अभी जो भी दर्द है, आप दोनों एक दूसरे को हील कर सकते हो। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। मे बी आप दोनों का ब्रेकअप हो चुका है बहुत बुरी तरह से, ठीक है। थ्री नंबर यहाँ पर डबल आ है, डबल थ्री ट्रिपल थ्री शायद आपको दिख रहे हो। तो आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि इस रिलेशन के फ्यूचर में जो भी दर्द है, अगर इस रिलेशन में अगर आपका ब्रेकअप हुआ है तो वो चाहे दर्द हो या आप दोनों को जो पर्सनल लाइफ में दर्द है, तकलीफ है, उसके बारे में सोच रहे हो, लेकिन उस इंसान को ऐसा लगता है कि आप दोनों एक दूसरे को हील कर सकते हो। आप दोनों अगर साथ रहोगे तो रिश्ता बहुत खूबसूरत बनता रहेगा, आप दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा हील करोगे, ठीक है। अगर आपके पार्टनर दुखी हो जाएंगे तो आप उस इंसान को हील करोगे, उस इंसान को उस दुख में से बाहर निकालोगे। अगर आप दुखी हो जाओगे तो वो इंसान आपको उस तकलीफ़ से, उस दर्द से आपको बाहर निकालेगा। मतलब आप दोनों दुख सुख में एक दूसरे का साथ दोगे, ऐसा आपके पार्टनर को लगता है। और आप दोनों को भी एक दूसरे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि let go करना चाहिए उस पास्ट के एनर्जी से जो कुछ भी है, और उस पास्ट की एनर्जी से let go करने के लिए आप दोनों को एक दूसरे का साथ होना ज़रूरी है। ओके, पर्सनल ग्रोथ के लिए आप दोनों की ग्रोथ होगी अगर आप साथ रहोगे। अगर आप दोनों साथ में रहते हो तो आप एक दूसरे को हील कर पाओगे। तो ये आपके पार्टनर इस रिलेशन के भविष्य के बारे में ऐसा कुछ सोचते हैं कि अगर आप साथ रहोगे तो ऐसा कुछ होगा। आपके पार्टनर इस रिलेशन का फ्यूचर देखते हैं शादी। उस इंसान को लगता है कि अगर आप दोनों की शादी हो जाएगी तो आप दोनों का फ्यूचर बहुत ब्राइट होगा, आपके बहुत नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चे होंगे, आप बहुत खुश रह सकते हो एक दूसरे के साथ। कहीं ना कहीं उस इंसान को विश्वास है कि शादी हो सकती है। और यहाँ पर उस इंसान को ऐसा भी लगता है कि आप बहुत काइंड हार्टेड हो, आप बहुत दयालु हो और आप कभी भी उस इंसान को छोड़कर नहीं जाओगे, कभी भी आप उस इंसान को उसकी गलतियों के लिए खुद से दूर नहीं करोगे, आप उस इंसान को माफ़ कर दोगे, ऐसा विश्वास आपके पार्टनर को है। और वो इंसान आपका फ्यूचर ऐसा ही देखता है कि अगर आप दोनों की शादी हो जाएगी तो फिर बहुत ही खूबसूरत आपका फ्यूचर रहेगा, ठीक है। तो ये कुछ आपके पार्टनर आपके और उनके फ्यूचर के बारे में सोचते हैं कि क्या कुछ होगा आगे, उनको क्या लगता है कि ऐसा होगा वैसा होगा, तो उस इंसान को लगता है कि आप दोनों की शादी हो जाएगी। और वो इंसान बहुत दूर की सोचते हैं, ठीक है। वो सपने देखते हैं कि आपकी शादी हो गई है, आपके बच्चे हो गए, मे बी जाने अनजाने में इंसान आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहा है और बहुत ब्राइट फ्यूचर ये इंसान आप दोनों का देख रहा है। ओके, तो ये बात है। अब देखते हैं आपका क्या हाल है।
आपका क्या हाल है, आप किस हाल में हो, क्या कुछ सोच रहे हो आप? आप तो मुझे बड़े गुस्से में लग रहे हो। देखो, आप ऐसे इंसान हो जो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड पर्सन हो, ठीक है। मे बी आप बहुत इंडिपेंडेंट हो सकते हो। है कि आपने इस इंसान को कंट्रोल में करने की कोशिश की थी, या अभी आप ऐसा चाहते हो कि इस इंसान ने आपके कंट्रोल में होना चाहिए, या वाइस वर्सा हो सकता है कि आपको ऐसा लगता है कि ये इंसान तो बड़ा आ, अपना हुक्म चलाता है, ये मुझे कंट्रोल करने की कोशिश करता है। और आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में बिल्कुल बैलेंस नहीं कर पाते हो। आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, आप समझ नहीं पाते हो जो कुछ भी सिचुएशन है, कंट्रोल नहीं कर पाते हो अपने गुस्से पर, हो सकता है। और आपको इंतज़ार है अपने सारे सपनों का पूरा होने का, ठीक है। आपको अगर विश्वास नहीं हो रहा है ना, तो मैं बता दूं कि आपके सारे सपने पूरे होने वाले हैं, जो भी आपके सपने हैं, करियर को लेकर हो। अगर आप इंडिपेंडेंट अभी नहीं हो तो आप बन जाओगे। आप बिज़नेस बहुत अच्छी तरह से कर सकते हो। अगर आप बिज़नेस नहीं करना चाहते हो, आप जहाँ पर भी जॉब करोगे तो बहुत हाई पोजीशन पर आप रहोगे। आप लोगों को लीड कर सकते हो, लीडरशिप क्वालिटी आप में बहुत ज़बरदस्त है। तो बात हम कर रहे हैं कि अभी आप कैसा फील कर रहे हो, तो आपको तो गुस्सा आ रहा है, या आपको बहुत गुस्सा आ रहा है, या हो सकता है कि आप ऐसा सोच रहे हो कि ये इंसान इतना गुस्सा क्यों करता है, ये हमेशा नाराज़ क्यों रहता है। आप अपने पार्टनर से मिलना चाहते हो, सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है। आप अभी भले अगर इस इंसान के ऊपर नाराज़ भी हो, अगर आप गुस्सा भी हो, तो आप बहुत ज़्यादा इस इंसान को पसंद करते हो और उस इंसान से मिलना चाहते हो। आप चाहते हो कि उस इंसान की तरफ जाए, अभी के अभी जाए, या आप चाहते हो कि वो इंसान अभी के अभी आपके पास वापस आए। आपने बहुत सपने देखे हैं, बहुत ज़्यादा सपने सजाए हैं इस इंसान के खातिर, और आप चाहते हो कि आपके सारे सपने पूरे हो। आप रोमांस लेकर आना चाहते हो लाइफ में, आप इस इंसान की तरफ जाना चाहते हो, और बहुत ज़्यादा चेंजेस आपके अंदर आए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ लोग, यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी आई है, तो हो सकता है कि आपका दिल टूटा है, आप बहुत तकलीफ़ में हो और आप खुद को हील करने की कोशिश कर रहे हो। आप इस इंसान से जल्द से जल्द मिलना चाहते हो और ख़ुद को जो तकलीफ़ हो रही है उससे छुटकारा पाना चाहते हो, और आपके दर्द की दवा ये इंसान है। यहाँ पर डबल सिक्स नंबर आया है, डबल सिक्स ट्रिपल सिक्स अगर आपको दिख रहा है तो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा गिविंग एनर्जी, ठीक है, आप दूसरों को देते ही आए हो, देते ही आए हो, तो बैलेंस नहीं हो पा रहा है ना, बैलेंस होना चाहिए, ठीक है। और फाइव ऑफ सोर्ड्स है यहाँ पर। आपका बिल्कुल विश्वास नहीं है इस इंसान के ऊपर, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि आप अभी सोच रहे हो कि आप इससे मिलना चाहते हो, लेकिन आपका इस इंसान के ऊपर विश्वास भी नहीं है, आप हैंग हो गए हो, ठीक है। लेकिन हैंग हो गए हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी अवेकनिंग स्टार्ट हो गई है, आपको समझ में आ रहा है चीज़ें क्या कुछ गड़बड़ हुआ है, क्या गलत हुआ है, आप सब कुछ समझ रहे हो। आप टेम्प्ररी तो स्टक हो गए हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप हमेशा ही स्टक रहोगे, आप ज़रूर आगे बढ़ोगे, क्योंकि अब आपका जो अवेकनिंग है वो स्टार्ट हो गई है। अब आपको रियलाइज़ होने लगा है चीज़ें, अब आपको समझ में आ रहा है। लेकिन यहाँ पर ऐसा क्यों है कि आप इस इंसान के ऊपर विश्वास ही नहीं कर पा रहे हो? अभी आपकी जो एनर्जी है, कहीं ना कहीं आपको लगता है कि इंसान आपसे बातें छुपाता है, कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि आपके पीठ पीछे ये इंसान कुछ गलत कर रहा है, कुछ आ, किसी से बातें कर रहा है, कुछ छुपा रहा है आपसे, आपसे कुछ धोखा देने की कोशिश कर रहा है, ऐसे कुछ ख्याल आपके मन में आ रहे हैं। लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है, जो भी ये कन्फ्यूजन है, जो भी ये टेंशन है, बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है, ठीक है। आप बहुत दिलदार इंसान लगते हो मुझे, आप बहुत ही दिलदार हो, हमेशा दूसरों को देते आए हो, मे बी आप बहुत चैरिटी करते हो, ठीक है। अगर आप नहीं करते हो तो आपको करना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत सही रहेगा, ठीक है। तो फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है कि आपका इस इंसान के ऊपर विश्वास नहीं रहा है अभी। हो सकता है इस इंसान ने कुछ ऐसा किया है कि अब आप इस इंसान के ऊपर विश्वास नहीं रख पा रहे हो, ठीक है। तो आप मिलना तो चाहते हो लेकिन विश्वास नहीं रख पा रहे हो, या हो सकता है कि आपका अब इस इंसान के ऊपर विश्वास नहीं रहा कि ये इंसान वापस आएगा। कुछ ऐसे ख्याल आपके मन में आ रहे हैं कि आपको डर लगता है कि आपके पीठ पीछे किसी और से बातें करता है, ये तो किसी और के साथ घूमता है फिरता है, ऐसा कुछ डर आपके मन में है, ठीक है। अब सोर्स की एनर्जी है यहाँ पर। यहाँ पर राशि कौन सी है? कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिना है, टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी है और एरीज, leo, सैजिटेरियस भी है। तो सारी की सारी राशि यहाँ पर है। तो ये रही आपकी करंट फीलिंग। अब एंजल की तरफ से मैसेज देख लेते हैं। झुकी झुकी नजर तेरी कमाल कर गई। ओके, तो ठीक है, अभी तो टाइम ठीक नहीं चल रहा है, अभी जो कुछ भी सिचुएशन है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं चल रहा है, लेकिन इसमें आपकी ही कुछ ना कुछ भलाई है। मे बी आपके भलाई के लिए सब कुछ हुआ है। देखो अवेकनिंग चल रही है ना आपकी, तो आप में अवेयरनेस आने के लिए सब कुछ घटित होना बहुत ज़रूरी था। अब आपकी ये जो अवेकनिंग स्टार्ट हो गई है, तो आप ये सिचुएशन से कुछ ना कुछ सीख रहे हो गाइज। अभी तो ठीक नहीं चल रहा है टाइम, जो हो रहा है आपको बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है। रिकवरी हो जाएगी, डेफिनेटली हो जाएगी। रिकवरी यहाँ पर आया है, let go कर दो पास्ट के सिचुएशन से। यहाँ पर भी वही एनर्जी आई है कि आपको हील करना होगा खुद को, रिकवरी होने वाली है यहाँ पर, लेकिन आपको उस दुख से, उस एनर्जी से, उस नेगेटिव एनर्जी से अपने आप को रिलीज़ करना है, let go करना है। पास्ट की एनर्जी में आपको अटक के नहीं रहना है, ठीक है। Let go कर दो, जो भी टेंशन है उसको कर दो गुड बाय। देखो रोमांस आया है यहाँ पर, रोमांस आएगा आपकी लाइफ में, डरने की ज़रूरत नहीं है, ये पार्टनर ज़रूर आएंगे। देखो it's up to you, it's up to you. अगर आप पॉजिटिव सोचते हो, अगर आप इस दुखी, ये जो कुछ भी नेगेटिव ख्याल है इससे let go करते हो, तो आपके लाइफ में रोमांस आएगा। इसका मतलब है आपका पार्टनर आपकी ज़िंदगी में वापस आएगा। कुछ कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ सकता है, छोटी-छोटी बातों के लिए, छोटी-छोटी चीज़ों के लिए आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है, तब जाके सिचुएशन ठीक हो जाएगी, ठीक है। जो भी दुख था या जो भी इस इंसान ने आपको हर्ट किया था, मैं ये नहीं कहती कि आप उस इंसान को कितना भी उसने बड़ा गुनाह किया हो, कितना भी उसने अपराध किया हो, उसको माफ़ कर दो, ऐसा नहीं। अगर माफ़ करने के लायक है तो माफ़ कर दो, क्योंकि आप भी उस इंसान के बिना नहीं रह सकते। तो let go कर दो उस सिचुएशन से। फॉरगिवनेस की ज़रूरत है और कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत है कुछ चीज़ों के लिए, और आपके ऊपर है, आपके ऊपर है कि आप उस इंसान को अपनी लाइफ में एंट्री देते हो कि नहीं देते हो, ठीक है। क्योंकि वो इंसान तो आपका और उसका फ्यूचर बहुत ब्राइट देखते हैं, उसको तो लगता है कि आप दोनों का फ्यूचर बहुत ही अच्छा है, ठीक है, उसकी नज़र में फ्यूचर बहुत ही ब्राइट है। तो कॉम्प्रोमाइज़ अगर करते हो, अगर आ, कुछ चीज़ों को भूल भाल कर आगे बढ़ते हो, तो ये फ्यूचर बहुत ब्राइट है आप दोनों का। और आपके पार्टनर भी आपको पसंद करते हैं, उनको पता है कि आप उनसे कितना प्यार करते हो, ठीक है। तो यही थी आज की रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।